Hello friends, welcome to Upadhyay learning concept. दोस्तों, मैंने ntpc की percentage के लिए सिक्स क्लासेस आपको कंप्लीट करा दी हैं। उन छः क्लासों में मैंने उतना सब कुछ करा दिया है जो एग्जाम में आता है, लेकिन इस बात की क्या गारंटी है कि मैंने वही कराया है? ये तो आपका जानने का अधिकार है ना। जी बिल्कुल। देखिए, मैं आज आपके सामने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन डिस्कस करूंगा और उन क्वेश्चन का आप लेवल चेक करना, उनसे देखना क्या मिले हुए क्वेश्चन हैं, उसके बाद में ये चेक करना कि इनसे कुछ अलग क्वेश्चन भी कराए हैं, अपर लेवल गया है तो कितना गया है, ये सारी बातें आप मेरे प्रीवियस वीडियो में देख सकते हो। मैं पूरी प्लेलिस्ट का का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप आसानी से उन्हें पहले देखिएगा, उसके बाद में खुद प्रैक्टिस करिएगा, वीडियो पॉज करें, उसके बाद में सॉल्व करें, तब देखें कि कितनी देर में आपका आंसर आ रहा है। यकीन मानिए, अगर आपने एक एक वीडियो को मन से देखा है, शिद्दत से देखा है, तो आपके percentage का कोई भी क्वेश्चन छूटेगा नहीं, ठीक है ना। It's my promise. बस मेहनत आपको करनी है। देखो, मैं बिना देरी किए हुए अब क्वेश्चन शुरू करूंगा और एक साथ प्रैक्टिस के सारे क्वेश्चंस मैं कराता हुआ चलूँगा। और हाँ, जो लोग मेरे चैनल पर पहली बार जुड़ रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करो। यहाँ बिल्कुल अच्छे तरीके से जितना मैं मेहनत से करा सकता हूँ उतनी मेहनत से कराने का प्रयास किया जा रहा है। चलिए भाई, पहला क्वेश्चन आपका है, बहुत मैं आपको क्वेश्चन को बिल्कुल प्रैक्टिस के फॉर्मेट में कराऊंगा, जहां मुझे लगेगा कि इसमें मुझे कंसेप्ट बताना चाहिए वो बताऊंगा भी। देखिए, पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि किसी भी वस्तु की कीमत सौ रुपये है, वो पहले दस प्रतिशत बढ़ाई जाती है और फिर बाद में दस प्रतिशत बढ़ाई जाती है, तो बताओ उसमें कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई। अरे भैया, बड़ा आसान है क्वेश्चन, मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि ये एक सक्सेसिव का केस है। पहला क्वेश्चन आंसर इक्कीस परसेंट। जी हाँ, इतना समय ही लगेगा आपको करने में अगर आपने पिछली वीडियो देखी है तो। मैंने आपको बताया कि दस दस परसेंट की दो बार बढ़ोतरी होती है तो इक्कीस परसेंट आता है सक्सेसिव केस। सक्सेसिव के लिए मैंने आपको एक फॉर्मूला भी बताया था, और वो जो टेबल लिखवा रखी है ना कि दस के लिए क्या है, बीस के लिए क्या है, जो स्टैंडर्ड टर्म है उनको जरूर पढ़ लेना। तो यहाँ आप टेन प्लस टेन प्लस के ten into ten divide by सौ करोगे तो आपको मिल जाएगा इक्कीस परसेंट, ये आएगा, ठीक है। दूसरा एक और मेथड है आपका कि अगर सौ की कोई भी वैल्यू है, इस पर आप दस परसेंट बढ़ाओगे तो ये कितना हो जाएगा, अपने आप में ओरिजिनल वैल्यू सौ परसेंट होती है, दस परसेंट बढ़ा रहे हो तो एक सौ दस, तो सौ का एक सौ दस परसेंट कितना हो जाएगा, एक सौ दस। अगेन फिर दस परसेंट बढ़ा रहे हो तो या तो आप दस परसेंट बढ़ा के इसमें ऐड कर दो, तो एक सौ दस का दस परसेंट कितना हो जाएगा, ग्यारह, ग्यारह एक सौ दस में ऐड कर दो। या दूसरा एक सौ दस अपने आप में सौ परसेंट वैल्यू है, इसका दस परसेंट बढ़ा दो, तो एक सौ दस का दस परसेंट बढ़ाओगे तो एक सौ दस परसेंट ही निकालोगे, और percentage के लिए हमने क्या करेंगे, डिवाइड बाई हंड्रेड, तो आंसर कितना आ गया एक सौ इक्कीस। ये इतना छोटा सा क्वेश्चन था, आंसर आपको बस ऐसे ही टिक मारना है। चलिए भाई, दूसरा क्वेश्चन देखो, एक शॉपिंग मॉल में वस्तु की कीमत में दस प्रतिशत की वृद्धि हो जाती है, ठीक है।
Then decreased by ten percent, फिर दस प्रतिशत घट जाता है। तो बताओ टोटल percentage इंक्रीज और decrease in the value of item, यानी उस वस्तु की कीमत में कितने प्रतिशत की वृद्धि अथवा कमी होगी, ये आपसे पूछ रहा है। बहुत छोटी सी वैल्यू है। देखो मैंने आपको बताया है कि अगर पहली वैल्यू एक्स परसेंट इंक्रीज हो जाए या एक वैल्यू की कीमत पहले एक्स परसेंट बढ़ जाए और दोबारा में एक्स परसेंट घट जाए, तो ऐसी स्थिति में हमेशा वैल्यू डिक्रीज्ड होगी। और वो कितनी डिक्रीज होती है, तो डिक्रीज मतलब घटी हुई वैल्यू, तो डिक्रीज कितनी होगी, डिक्रीज्ड जो होगी वो ये जो वैल्यू है x square by hundred percent, पहले दस परसेंट बढ़ी फिर दस परसेंट घटी, इसका मतलब क्या है, टेन का square divide by hundred, answer आ गया वन परसेंट लॉस या डिक्रीज्ड। मतलब देखते ही मारोगे क्वेश्चन को, ये एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन हैं, ठीक है। और आप मेरा लेवल भी देखना कि मैंने उनको आपको क्या करा रखा है ऑलरेडी। अच्छा, इसको अब आप कुछ बच्चों की समझ में नहीं आया होगा तो कोई बात नहीं, मैं बिल्कुल बेसिक से भी बता देता हूँ, क्योंकि ऐसा होता है कि कुछ बच्चे जब नए जुड़ते हैं तो थोड़ा सा दिक्कत उन्हें होती है। लेट ओरिजिनल कोई भी वैल्यू सौ होती है, सौ क्यों लेते हैं, क्योंकि सौ, सौ पर कोई भी वैल्यू अपने आप में प्रतिशत कहलाती है, ठीक है ना। तो भाई दस परसेंट बढ़ गई, दस परसेंट बढ़ा दी तो कितनी हो गई, एक सौ दस। अब इसका एक सौ दस का दस परसेंट घटा दो, तो या तो दस परसेंट घटा के इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दो, या देखो एक सौ दस का जब दस परसेंट घटाओगे तो कितना आ गया, ग्यारह। आपको क्या करना है, एक सौ दस में से ग्यारह सब्ट्रैक्ट कर दो तो निन्यानवे आ गया। तो आप यहां से चेक करोगे तो एक परसेंट का लॉस आ रहा है, यही तो मैंने बताया था, डिक्रीज हुई है। दूसरा आपको क्या बता रहा था मैं, दूसरा आपको बता रहा था कि कोई भी वैल्यू ओरिजिनल अपने आप में सौ परसेंट होती है। अब ये वैल्यू अपने आप में सौ परसेंट है, इसका दस परसेंट कमी करनी है तो इसका नब्बे परसेंट चाहिए। तो भाई एक सौ दस का नब्बे परसेंट निकाल लो, ठीक है, निन्यानवे आ गया, यानी सौ का और फाइनल मुझे निन्यानवे मिला, कितना कम मिला, एक, और सौ पर कोई भी वैल्यू अपने आप में प्रतिशत कहलाती है, तो एक परसेंट लॉस हो गया या डिक्रीज हो गई वैल्यू, ठीक है ना, खत्म कहानी। यानी ये इतना तो समय बस आपको समझाने के लिए दिया जा रहा है, अदरवाइज तो पेन चलाना ही नहीं है अभी। हाँ, ऐसे भी क्वेश्चन आएंगे नो डाउट जिनमें कैलकुलेशन आपको करनी पड़ेगी, मैं ये नहीं कहता कि सारे क्वेश्चन ऐसे आते हैं, ये तो एक भ्रम है, ठीक है। देखो तीसरा क्वेश्चन, नई सरकारी नीतियों में प्याज के मूल्य में 35% की वृद्धि हो जाती है, तो एक व्यक्ति प्याज की खपत में कितने प्रतिशत की कमी कर दे कि उसके व्यय में कोई परिवर्तन ना हो। अब देखो भाई, सिंपल सी बात यह है, पॉइंट को ध्यान से समझना। मैंने माना कि सौ रुपये प्रति किलोग्राम प्याज की कीमत है ओरिजिनल, सौ क्यों माना है? प्रतिशत है, और सौ पर कोई भी वैल्यू अपने आप में परसेंट कहलाती है, इस वजह से। अब प्याज की कीमत पैंतीस रुपये बढ़ गई है। चलो आप पहले ये देखो कि सौ रुपये प्रति किलोग्राम प्याज की कीमत है और आप सौ रुपये की प्याज कंज्यूम करते हो, यानी एक किलो प्याज कंज्यूम करते हो, ठीक है। अब इस सौ रुपये की प्याज की कीमत बढ़ के हो गई एक सौ पैंतीस, ठीक है। अब आप जितनी प्याज पहले सौ रुपये में खा रहे थे उतनी प्याज खाने के लिए आपको एक सौ पैंतीस रुपये देने होंगे, ठीक है। बट आपके पास एक सौ पैंतीस रुपये नहीं है, आप कह रहे हो कि भाई मैं तो सौ रुपये ही दूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए, नहीं करूंगा। तो अब आपने क्या किया, अब आपने क्या किया, पैंतीस रुपये की प्याज आपको कम देगा वो दुकानदार, क्योंकि जितना सामान पहले सौ का आता था अब एक सौ पैंतीस का आ रहा है, लेकिन रुपए तो आप आज भी आपके पास सौ ही है, तो पैंतीस रुपये का सामान कम मिलेगा। किस रेट से? जो आज का रेट है। आज का रेट मतलब न्यू रेट, और ये कितना है one thirty five into hundred percent, ठीक है। जब आप इसे कैलकुलेट करोगे तो पाँच से ये जाएगा सात बार और पाँच से ये चला जाएगा सत्ताईस बार, सत्ताईस पंजे एक सौ पैंतीस होता है। ये बातें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है ना, थोड़ा सा आइडिया लगा रहना चाहिए। अब देखो ये थोड़ा सा कैलकुलेशन बन गई इसमें, मैं आपको बिल्कुल ऐसे करूंगा जैसे आपके सामने बैठ के कैलकुलेट कर रहा हूं। क्या करना चाहिए भैया? कुछ नहीं करना है, मैं तो डिवाइड करूंगा जी, डिवाइड ही कर लो, इतनी बड़ी कैलकुलेशन नहीं है कि आप कुछ अनुमान लगाओ। और दूसरा, हमारे आंसर बहुत नज़दीक दे रखे हैं, जब आंसर बहुत दूर दूर हो तो आप अप्रोक्सीमेशन लगा सकते हो, लेकिन जब आंसर नज़दीक हो तो आपको अप्रोक्सीमेशन नहीं लगाना चाहिए, फिर आपको सॉल्व कर लेना चाहिए, ठीक है ना। जो बात फैक्ट है वही बताऊंगा, इधर उधर की बातों से कोई लेना देना नहीं, ये ऐसे ही करने में फ़ायदा रहेगा, वही बता रहा हूँ। अब देखो सत्ताईस से दो बार जाएगा फिफ्टी फोर, सोलह बच गया, और तीस पंजे डेढ़ सौ, तो पाँच बार ही जाएगा, सिंपल सी बात है। तो सत्ताईस पंजे एक सौ पैंतीस, ठीक है, कितना आ गया पच्चीस। तो जो खपत में कमी हो रही है, खपत में कमी कितने प्रतिशत की हो रही है? इतने प्रतिशत की। और ये वैल्यू कितने के बराबर है भाई? ये वैल्यू है ट्वेंटी फाइव परसेंट। और आपको पता है कि ये ऊपर आता है, जब आप रिमाइंडर क्या आता है, ऊपर आता है, ये डिवाइड करते हैं नीचे, तो ट्वेंटी फाइव बाई सेवन। आप ये देख रहे हो कि नीचे वैल्यू ट्वेंटी सेवन है और ऊपर ट्वेंटी फाइव, लगभग लगभग ट्वेंटी सेवन के नज़दीक है ट्वेंटी फाइव। तो इसका मतलब हमारा जो आंसर है वो एग्जैक्ट में दे रखा है, तो ये लगभग छब्बीस परसेंट आ जाएगा।
क्लियर हुई बात? अगर यही वैल्यू देखो, साढ़े सत्ताईस का आधा कितना होता है, थर्टीन पॉइंट फाइव, समझना बात को ध्यान से। अगर ये होता तो ये वैल्यू मिड वैल्यू होती, आप कह देते ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव। लेकिन अगर इसे थर्टीन मानते हो, ये वैल्यू अगर कास थर्टीन होती, ध्यान से समझना इस पॉइंट को, तो इसका मतलब क्या है कि ये वैल्यू आधे से कम है। आधे से कम है तो आप इसे पच्चीस से पच्चीस मान लो, राउंड ऑफ कर दो, ऊपर वाली वैल्यू को हटा दो। लेकिन ये आधे से ज़्यादा है, अब आप राउंड ऑफ करोगे तो आधे से ज़्यादा है तो राउंड ऑफ करोगे तो वैल्यू बढ़ा करके नेक्स्ट टर्म लिख दोगे, तो ये कितना फिर आपको लिखना पड़ेगा छब्बीस के नज़दीक है, इस वजह से आप इसे छब्बीस लिखोगे। तो हमेशा ये बात ध्यान रखनी होती है जब भी हम राउंड ऑफ कर रहे होते हैं कि वो वैल्यू आधे से ज़्यादा है तो नेक्स्ट वैल्यू की तरफ बढ़ा दो और आधे से कम है तो प्रीवियस वैल्यू पर रखने दो। इतना सा कंसेप्ट इसमें होता है, ठीक है। लेकिन इस कैलकुलेशन को करने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगा, आप हार्डली थर्टी से थर्टी फाइव सेकंड में इस क्वेश्चन को आराम से कर सकते हो सोच समझ के, ठीक है। चलिए भाई ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया, आगे बढ़ता हूँ। अब क्वेश्चन कह रहा है कि पेट्रोल की कीमत में उन्नीस प्रतिशत की वृद्धि हो जाती है, ठीक है। सुनीता पेट्रोल पर अतिरिक्त रूप से केवल बारह प्रतिशत खर्च करना चाहती है, ठीक है, तो वह खरीदे जाने वाले पेट्रोल में कितने प्रतिशत की कमी करेगी? भाई सिंपल सी बात यह है, पहले पेट्रोल मान लिया सौ रुपये प्रति लीटर थी, समझना बात को, अब बढ़ के हो गई है एक सौ उन्नीस रुपये प्रति लीटर। आप पहले सौ रुपये की पेट्रोल ही यूज करते थे, आप ये मान के चलिए कि आपका खर्चा भी सौ रुपये का ही था। जो खर्चा पहले सौ रुपये का था आज कितना हो जाएगा, एक सौ उन्नीस रुपये का, ठीक है। लेकिन आप क्या कह रहे हो कि भाई मैं एक सौ उन्नीस रुपये तो खर्च नहीं कर सकता, मैं अपने खर्च में बारह प्रतिशत की वृद्धि कर सकता हूँ। यानी मैं पहले सौ रुपये का खर्च कर रहा था तो अब एक सौ बारह रुपये का खर्च कर पाऊंगा, बस। यानी अब आप एक सौ बारह रुपये की पेट्रोल खर्च कर पाओगे। एक बात बताओ, जो पेट्रोल पहले सौ रुपये की आ रही थी क्या वो एक सौ बारह में आ जाएगी? नहीं, उसके लिए तो आपको एक सौ उन्नीस रुपये ही खर्च करने होंगे। अब आप कर रहे हो एक सौ बारह रुपये खर्च, इसका मतलब सात रुपये की पेट्रोल आपको कम मिलेगी, ठीक है। सात रुपये की पेट्रोल कम मिलेगी किस रेट से? जो आज का चल रहा है, एक सौ उन्नीस रुपये प्रति लीटर हुई है पेट्रोल, तो एक सौ उन्नीस से डिवाइड करोगे, ठीक है, इंटू हंड्रेड परसेंट। अब देखो इसमें भी छोटी सी कैलकुलेशन है, बिल्कुल आपके सामने वैसे ही करूंगा जैसे मुझे एक स्टूडेंट की तरह करने की ज़रूरत है। तो भाई सात सौ डिवाइड बाई एक सौ उन्नीस। अब एक सौ उन्नीस से जब आप भाग करोगे तो ये पाँच बार जाएगा, ठीक है, क्योंकि उन्नीस पंजे पचानवे और पाँच एकम पाँच, पाँच सौ पचानवे, कितना बचा एक सौ पाँच, ठीक है भाई। तो अब फिर से वही आपके सामने आ गया, क्योंकि ऑप्शन तो हमारे राउंड ऑफ करके दे रखे हैं। यहां देखो एक सौ ये है पाँच सही, इसके आगे सही का निशान लगाते हैं, बटे में ये ऊपर वाली वैल्यू ऊपर चली जाती है और जिससे डिवाइड करते हैं वो वैल्यू नीचे आ जाती है। अब एक बात मुझे बताओ, एक सौ उन्नीस का आधा कर लो, सौ का आधा पचास, उन्नीस का आधा साढ़े नौ, यानी लगभग साठ हो गया, यानी फिफ्टी नाइन पॉइंट फाइव, लगभग साठ हो गया। अगर ये वैल्यू फिफ्टी नाइन पॉइंट फाइव तक होती, फिफ्टी नाइन पॉइंट फाइव होती तो मिड वैल्यू होती, अगर फिफ्टी नाइन भी होती तो मैं उसे पिछली वाली वैल्यू की तरफ ले जाता, और पीछे वैल्यू क्या है पाँच, ठीक है। लेकिन ये आधे से ज़्यादा है तो मैं इसको कहाँ फॉरवर्ड कर दूंगा, छः की तरफ, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि ये इसको राउंड ऑफ करके वन बना दोगे, यहाँ प्लस का साइन होता है। अगर ये आपको नहीं पता है तो मेरी पिछली वीडियो जाके देखें, पता चल जाएगी, ठीक है ना। तो प्लस और ये लगभग वन हो जाएगा क्योंकि आधे से ज़्यादा है, आधे से ज़्यादा वन है तो कितना हो गया सिक्स परसेंट। तो उसे अपने पेट्रोल का खर्चा छः प्रतिशत घटाना होगा। अच्छा, कुछ बच्चों का एक और डाउट रहता है कि सर ये यहाँ पे आप क्वेश्चन लिखते हो तो वो क्वेश्चन हट जाता है। भाई देखो, स्क्रीन ज़्यादा बड़ी नहीं है, थोड़ा सा भावनाओं को समझो, छोटी स्क्रीन है तो क्वेश्चन आपके सामने आ जाता है और आप पढ़ लेते हो, उसके बाद में फिर मैं इसे हटा देता हूँ, ठीक है, ताकि कि मैं आपके सामने लिखा सकूँ, ठीक है। घबराए नहीं, आगे चलिए। मरम्मत के लिए उपलब्ध चौबीस हज़ार पाँच सौ रुपये में से पच्चीस प्रतिशत छत निर्माण के लिए दिए जाते हैं, दूसरे कार्यों के लिए कितने खर्चे बचे हैं? भाई सिंपल सी बात है, कोई भी वैल्यू अपने आप में सौ प्रतिशत होती है और सौ प्रतिशत यहाँ क्या है, मरम्मत कार्य के लिए दिया गया कुल रुपया, ठीक है, जो कुल रुपया कितना है चौबीस हज़ार पाँच सौ, ये है कुल रुपया और ये मरम्मत कार्य के लिए दिया जाता है। अब वो ये कह रहे हैं कि पच्चीस परसेंट आप खर्च कर रहे हो छत कार्य के लिए, तो अन्य कार्य के लिए कितना बचा? अरे भाई सिंपल सी बात है, सौ परसेंट होती है कोई भी वैल्यू जो ये है, पच्चीस परसेंट आपने छत कार्य के लिए खर्च कर दी, कितना बचा आपके पास पिचहत्तर प्रतिशत। तो अब इस ओरिजिनल वैल्यू का पिचहत्तर परसेंट आप निकालोगे, वो अन्य कार्य के लिए बचा हुआ पैसा है, ठीक है, बस इतना सा था। अब आप इसको सॉल्व करोगे तो थ्री बाई फोर हो जाएगा, पचहत्तर परसेंट थ्री बाई फोर होता है। देखो जब फोर से भाग करोगे तो छः बार, बारह चौके अड़तालीस और दो बचा चार पंजे बीस, ठीक है, तीन।
पच्चीस तिया पिचहत्तर, तीन एकम तीन, छः तिया अट्ठारह हज़ार तीन सौ पिचहत्तर रुपये अन्य कार्य के लिए बचे हैं। ये आपका आंसर है, ऑप्शन सी करेक्ट है। ठीक है, समझ में आ रहा है ना? समझ में आ रहा है तो भाई नोट कर लो। चलो आगे बढ़ते हैं। ठीक है, देखो मैं भले ही क्लास छोटी लेता हूँ, लेकिन मेरी मैं पढ़ाने का तरीका ये रहता है कि बीच में बहुत सारा इधर उधर की ना करके एकदम टू the point करता हूँ। तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस आधा घंटे में भी इतने करा देता हूँ जहाँ जनरली लोग एक घंटे के आसपास में कराते हैं। अदरवाइज आप मेरी किसी भी वीडियो को जाके देख लेना। ये बात मुझे बार बार बतानी पड़ रही है क्योंकि एक स्टूडेंट, एक दो स्टूडेंट जो पूछते हैं, बोलते हैं, और उनका अधिकार भी है मेरे से पूछने का कि सर एक घंटे की क्लास करा दो, आधा घंटे में सिलेबस नहीं हो पाएगा या चालीस मिनट में नहीं हो पाएगा। तो आप घबराएं नहीं, सिलेबस कंप्लीट कराना मेरा काम है, मुझे पता है कैसे कराऊंगा। ठीक है, आप बस ईमानदारी से मेहनत करते रहें। ठीक है भाई, ये नोट हो गया सभी का। चलो तो आगे वाले क्वेश्चन को देख लो भाई। क्वेश्चन कह रहा है अस्सी छात्रों की एक कक्षा में विद्यालय के कार्यक्रम के तहत आयोजित ग्रीष्मकालीन शिविर में केवल बीस छात्र जाते हैं। समर कैंप होते हैं ना, अस्सी छात्र हैं तुम्हारी क्लास में से बीस वहां चले जाते हैं समर कैंप में। तो तो कक्षा के कितने छात्र, कितने प्रतिशत छात्र नहीं गए? अरे भाई सिंपल सी बात है, अस्सी छात्र थे, ये टोटल थे, और टोटल अपने आप में कितना परसेंट होता है? हंड्रेड परसेंट। ठीक है, अब अस्सी में से बीस चले गए, ये पूछ रहा है कितने नहीं गए, तो भाई साठ नहीं गए आउट ऑफ कितने में से, जितने में से होता है उतने नीचे लिखते हैं। जैसे आपने कभी अपने मार्क्स देखे होंगे कि भाई कितने नंबर आए मेरे, तो आप कहते हो ट्वेंटी आए, कितने में से? ट्वेंटी फाइव में से। तो आपको ऐसे ही तो दिए जाते थे वो नंबर, में से कितने में से, वो नीचे आ जाती थी ना वैल्यू, आउट ऑफ जिसे इंग्लिश में बोलते हैं। अरे समझ रहे हो ना? ठीक है, देसी एग्जाम्पल से आप आसानी से समझ पाते होगे। तो भाई इंटू हंड्रेड परसेंट कर दो, परसेंट का साइन लगाने के लिए हंड्रेड से गुणा कर दो, परसेंट का साइन लगा दो, खत्म कहानी। अब देखो थ्री बाई फोर, जब आप देखोगे कि पिचहत्तर परसेंट स्टूडेंट समर कैंप के लिए नहीं गए, खत्म। इतना सा था क्वेश्चन। आइए इसके बाद आगे चलते हैं। एक कक्षा में चालीस छात्र हैं, नब्बे परसेंट फाइनल परीक्षा में बैठे, टोटल छात्र हैं चालीस, फाइनल परीक्षा में इनका नब्बे प्रतिशत बैठा, तो इतने छात्र परीक्षा में बैठे। अब इसका भी दो तिहाई छात्र पास हुए, तो ये पूछ रहा है कितने छात्र पास हो गए, कितने प्रतिशत छात्र पास हो गए, सॉरी कितने छात्र फाइनल परीक्षा में उत्तीर्ण हुए, इनका भी दो तिहाई उत्तीर्ण हुआ है। खत्म भाई, जीरो से जीरो, इस जीरो से ये जीरो, तो इसे जब कैंसिल करोगे तो ये थ्री टाइम्स चला जाएगा, तीन दूनी छः चौके चौबीस, यानी चालीस में से चौबीस लोग पास हुए हैं। बस इतनी सी बात थी, ठीक है। सोच रहे होगे कितने कितने आसान से क्वेश्चन हैं। अब आपके मन में आ रहा होगा सर ये तो ग्रुप डी के हैं, एक दो ntpc के भी स्टार्टिंग में आ चुके हैं, इससे बड़ा कुछ नहीं था, ठीक है ना। और भी आएंगे ntpc के, घबरा क्यों रहे हो। देखो वसीम का कार्य प्रतिदिन पंद्रह प्रतिशत बढ़ गया और उसका वेतन प्रति घंटे बीस प्रतिशत तक बढ़ गया, उसकी दैनिक आय कितने प्रतिशत तक बढ़ जाएगी। अब देखो ये सक्सेसिव का केस है, सक्सेसिव के केस में मैं ए प्लस बी वाला फॉर्मूला लगा देता हूं, ठीक है। तो भाई सिंपल सी बात यह है, ए प्लस के बी प्लस के ए बी बटे सौ। अब देखो यहाँ पे आप चेक करोगे पंद्रह परसेंट और बीस परसेंट की बात हो रही है, राइट ना। Fifteen plus twenty, fifteen into twenty by hundred, और इसके बाद में जब आप इसे चेक करोगे तो बीस पंजे सौ तीन, थर्टी एट परसेंट। उसकी जो दैनिक मजदूरी है वो कितनी बढ़ जाएगी, थर्टी एट परसेंट। लेकिन कुछ बच्चों की समझ में ये नहीं आया होगा कि सर ये कहाँ लगाना है। ध्यान रहो जहाँ क्वेश्चन में मुझे मल्टीप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी वहाँ मैं इस फॉर्मूले को लगा दूंगा, वहीं सक्सेसिव लगेगा, ठीक है। क्योंकि इससे पहले वाले क्वेश्चन में भी दो दो बार वैल्यू बढ़ी है लेकिन हमने नहीं लगाया, ठीक है। यहाँ लगाया है, क्यों? क्योंकि दो बार मल्टीप्लाई हो रही है। मल्टीप्लाई कैसे हो रही है वो समझो, ये इसी का बेसिक मेथड समझो। जहाँ बेसिक की ज़रूरत है मैं वहाँ आपको बेसिक ज़रूर बताऊंगा, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। अब देखो कह रहा है समय प्रतिदिन पंद्रह प्रतिशत बढ़ जाता है। पंद्रह प्रतिशत का मतलब होता है पंद्रह बट्टे सौ या तीन बट्टे बीस। अगर वो वास्तविकता में पहले इतना घंटा कार्य कर रहा था तो अब ये क्या है, इतनी वैल्यू बढ़ जाएगी, ठीक है। तो वो पहले अगर बीस घंटे काम कर रहा था तो अब कितना करेगा, तेईस घंटे, क्योंकि उसके घंटे पंद्रह प्रतिशत बढ़ गए। और वो क्या कह रहा है कि उसकी मजदूरी प्रतिदिन की, सॉरी प्रति घंटे की बीस प्रतिशत बढ़ गई है। तो बीस प्रतिशत का मतलब भी आपको पता है एक बट्टे पाँच, यानी अगर वो पहले पाँच रुपए की मजदूरी थी उसकी, तो ये ऊपर वाली वैल्यू बढ़ जाके छः हो जाएगी। अब देखो कुछ नए बच्चे हैं उनकी समझ में नहीं आ रहा होगा, तो ऐसे मानिए कि जैसे सौ पे बीस बढ़ रहा है, बीस परसेंट को आप क्या लिखोगे, बीस बट्टे सौ ही तो लिखोगे ना। तो सौ पे बीस का बढ़ना या घटना। इसी प्रकार जब आपने इसको सिंप्लीफाई किया तो वन बाई फाइव, पाँच पर ऊपर वाली वैल्यू का बढ़ना या घटना, ठीक है, ऐसे समझा करो। तो ये बात आपकी समझ में आ गई। अब एक बात सोचो कि ये तो हो गया ओरिजिनल, ये हो गया न्यू। कोई व्यक्ति पहले 20 घंटे काम करता था और उसे पाँच रुपए प्रति घंटे के हिसाब से मिलता था, प्रति घंटे मजदूरी की बात हो रही है, तो उसे कितना मिलता होगा? वो एक दिन में सौ रुपये कमाता था। लेकिन आज की स्थिति क्या है? वो तेईस गुणा छः, समझ रहे हो ना, तेईस गुणा छः यानी तेईस घंटे काम कर रहा है और छः रुपये प्रति घंटे के हिसाब से कमा रहा है। ठीक है, तो तेईस छिक्के वन थर्टी एट, तो सौ पर सौ से एक सौ अड़तीस हुआ, कितने प्रतिशत बढ़ गई? थर्टी एट परसेंट बढ़ गई। यही आपके क्वेश्चन का आंसर है। उम्मीद करता हूँ ये बात आपकी समझ में आ गई होगी। चलिए इसे नोट कर लो और इसके बाद मैं फिर आगे बढ़ता हूँ। चलो भाई नोट हो गया होगा। चलिए भाई इसके बाद आगे बढ़ते हैं हम। ठीक है, क्वेश्चन क्या रहा है, एक टेस्ट में सफल होने के लिए किसी को 38% अंक प्राप्त करना जरूरी है, तो 45 में उत्तीर्णांक क्या होगा? यानी अगर आपके मैक्सिमम मार्क्स 45 हैं तो उत्तीर्ण होने के लिए उसे कितने अंकों की आवश्यकता होगी, ये आपसे पूछ रहा है। तो अगर आपके अधिकतम अंक 45 हैं, आपको उसका 38% चाहिए, तो 38% के लिए डिवाइड बाई मैं 100 कर दूंगा। ठीक है, अब आप क्या करोगे, देखो दो से ये 50 बार और दो से ये 19 बार, पाँच से ये 10 बार और पाँच से ये 9 बार, और 19 निम्मा एक सौ इकहत्तर, दस से भाग दिया, एक जीरो लगा दो क्योंकि ऑप्शन में लग रही है, नहीं भी लगाते तब भी कोई दिक्कत नहीं थी, बात एक ही है। पॉइंट के बाद फिर लास्ट में जीरो का कोई महत्व नहीं है, उसको इतने मार्क्स चाहिए हैं, यही आपका आंसर है। इतना सा था ये क्वेश्चन। ठीक है, चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं। उम्मीद कर रहा हूँ समझ में आ रहा होगा। देखो समझ में आया करे ना तो लाइक वगैरह कर दिया करो यार, ऐसा मत किया करो, ठीक है ना। चलिए अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, किसी संख्या के पिचासी परसेंट में पिचहत्तर जोड़ा जाए तो मूल संख्या प्राप्त होती है। देखो इसको मैं बेसिक भी लिख के बताऊंगा और वैसे भी बता रहा हूं। पिचासी प्रतिशत जोड़ा जाए किसी संख्या में ना, राइट। देखो कोई भी नंबर अपने आप में होगा सौ परसेंट, अब उसके पिचासी परसेंट में मैं कितना जोड़ रहा हूं, पिचहत्तर जोड़ रहा हूं, तो मुझे सौ परसेंट मिल जा रहा है, यानी वास्तविकता में वो संख्या मुझे मिल जा रही है।
अब इसका मतलब यह है कि अगर मैं इसमें प्रतिशत जोड़ता तो कितना जोड़ना पड़ता? पिचासी परसेंट मेरे पास है तो मुझे केवल पंद्रह परसेंट जोड़ना पड़ता, उसकी जगह पर मैंने पिचहत्तर जोड़ दिया है, तभी तो नंबर सौ प्रतिशत हुआ है। तो भाई पंद्रह प्रतिशत की वैल्यू पिचहत्तर के बराबर होगी, तभी तो मैं करूंगा। एक परसेंट की वैल्यू कितने के बराबर आ जाएगी, भाग कर दो, पंद्रह पंजे पिचहत्तर, सौ परसेंट की वैल्यू के लिए आप गुणा कर दो पाँच सौ, यानी वो संख्या पाँच सौ थी वास्तविक संख्या, ठीक है ना। पाँच सौ का अगर आप पिचासी परसेंट निकालोगे और पिचहत्तर उसमें जोड़ दोगे तो फिर आपको पाँच सौ ही मिल जाएगा। खत्म कहानी। ये क्वेश्चन का प्रारूप था यहाँ तक। चलिए भाई इसके बाद में आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हो गया नोट? चलिए भाई देखो नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है, यदि y का x प्रतिशत 150 है, y का का की जगह मल्टीप्लाई x प्रतिशत ये 150 है, फिर वो कह रहा है z का y प्रतिशत 300 है, z का की जगह गुणा y प्रतिशत और ये बता रहा है 300, ठीक है। तो अब देखो इसमें एक मिसप्रिंट है, x और z के बीच रिलेशन पूछ रहा है आपसे, x और x नहीं है, x और z के बीच रिलेशन आपसे पूछ रहा है। तो x और z के बीच रिलेशन आपको निकालना है। आप डिवाइड करके सिंप्लीफाई कर लो, ये कैंसिल और परसेंट से ये वाला परसेंट कैंसिल हो जाएगा, तो x बटे z जो बचेगा इसे काट लोगे वन बाई टू, तो x बराबर आ जाएगा z by two. एक तो रिलेशन ये होगा, या z बराबर टू एक्स। अब आप ये देखो कि ऑप्शन में कौन सा मेंशन है, तो ऑप्शन में आप देखोगे z बराबर टू एक्स गिवन है, ऑप्शन डी करेक्ट है, ठीक है। चलिए भाई आगे आ जाते हैं, हटा दूं इसे। चलो, दो विद्यार्थी ए और बी किसी परीक्षा में शामिल हुए, ठीक है। ए को बी से आठ अंक अधिक मिले और पूर्ववर्ती के अंक उनके अंकों के योगफल का पचपन प्रतिशत था, तो ए और बी द्वारा प्राप्त अंक क्या हैं? अब इसमें दो तरीके हैं, ए और बी के जो टोटल अंक, जो ए और बी के अंकों का जो डिफरेंस है वो आपको आठ नंबर दे रखा है। ए के अंक ज़्यादा हैं बी से, ये भी कह रहा है। और वो पता है क्या कह रहा है, ए और बी का जो जितना जो टोटल है उसका पूर्ववर्ती का पचपन परसेंट है। पूर्ववर्ती का मतलब हो गया पहले वाले व्यक्ति का पचपन परसेंट। पहला वाला व्यक्ति कौन है, ए। तो अब आप समझो यहाँ ए और बी, लेट ए और बी के जो अंक हैं वो मैंने 100 मान लिए, ठीक है। तो ए के कितने होंगे? ए पूर्ववर्ती का मतलब है ए पूर्ववर्ती के 55% हैं दोनों के योग के, दोनों का योग तो ये है और इसके 55% किसके हैं? ए के। तो भाई बी के कितने मिल रहे होंगे? बी के 45 बचे होंगे, क्योंकि दोनों का सम मैंने 100 माना है, ठीक है। 100 क्यों माना है? क्योंकि 100 पर कोई भी वैल्यू अपने आप में percentage कहलाती है। इसके सीधे सीधे 55 हो गए, घटी हुई वैल्यू बी की हो गई। अच्छा, इन्हें रेशियो के फॉर्म में और भी सिंप्लीफाई कर सकते हो। जब आप इन्हें सिंप्लीफाई करोगे तो 11 और 9, क्लियर हुई यहां तक ये बात? 11 और 9 कितना होता है? सॉरी, क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन ऐड करने के लिए नहीं, क्वेश्चन आपसे सब्ट्रैक्शन बात कर रहा है। क्वेश्चन कह रहा है कि ए के अंक बी से 8 अधिक हैं। अगर ए के 11 अंक हैं और बी के 9 अंक हैं तो भाई कितना अधिक है? आप ये कहोगे कि भाई सर ए के बी से 2 अंक अधिक हैं, लेकिन प्रश्न में कितना बोल रहा है? प्रश्न में आपसे कह रहा है 8 अंक, ठीक है। एक युद-, एक यूनिट की जो वैल्यू हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी? 4 अंक। अब भाई सिंपल सी बात यह है, ए के अंक कितने हो जाएंगे? जितना हमने सोचा था उससे 4 गुना ज़्यादा, यानी इस रेशियो का 4 गुना ज़्यादा 44। बी के कितने हो जाएंगे? 36। यही मेरा आंसर है, ठीक है, यही मेरा आंसर है। अरे क्लियर हुई ये बात यहाँ तक? चलिए तो भाई टोटल मिला करके ये मैं उम्मीद करता हूँ आपकी समझ में यहाँ तक आ गए होंगे। ऑप्शन ए करेक्ट है इसका, ठीक है ना। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि एक संस्था में 210 कर्मचारी हैं, ठीक है, उनमें से 30% कर्मचारियों का अलग जगह पर तबादला कर दिया जाता है। 2010 का, 210 नहीं 2010 कर्मचारी हैं, उनका 30% का कहीं जगह तबादला कर दिया जाता है। ऐसे कितने कर्मचारी हैं जिनका तबादला, ऐसे कितने कर्मचारी हैं जिनका तबादला हुआ, यानी कितने कर्मचारियों का तबादला हुआ है। भाई 30% की बात कर रहा है तो 30% का ही तबादला हुआ होगा। 2010 टोटल थे, इसका 30% percentage का साइन हटाने के लिए 100 से भाग कर देते हैं, यही तो कह रहा है। तो 603 का तबादला हुआ था, इतना सा था ये क्वेश्चन, नोट कर लो, ठीक है। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। नोट स-, अगर देखो आपको लगा करे ना कि नहीं हो पा रहा है तो आप इसे पॉज करके वीडियो को और देख लिया करो, ठीक है।
क्वेश्चन नेक्स्ट कह रहा है, सत्या ने सात हजार चार सौ चौंतीस रुपये, सात हजार चार सौ चौंतीस रुपये म्यूचुअल फंड में निवेश किए, जो उसकी आय का अट्ठारह प्रतिशत है, तो उसकी वार्षिक वार्षिक आय क्या है? देखो ये जो रुपए उसने निवेश किए हैं उसकी मासिक आय का यानी मंथली इनकम का अट्ठारह प्रतिशत है। कहने का मतलब वो ये बताना चाह रहा है कि अट्ठारह परसेंट की जो वैल्यू है वो सात हजार चार सौ चौंतीस है। तो उसकी पहले मंथली इनकम निकाल लो, सौ प्रतिशत निकाल लो। देखो जो वैल्यू आप निकालते हो ना, जो वैल्यू आपको दे रखी है उससे भाग करते हो तो एक परसेंट की वैल्यू निकलती है, और जो निकालना है उससे गुणा करते हो तो उतने परसेंट की निकल जाती है। तो आसान भाषा में मैं ये कहूं कि आप उस वैल्यू से भाग कर दो जो दे रखी है, जो निकालनी है उससे गुणा कर दो। अब देखो सिंपल सी बात यह है, अट्ठारह का आप भाग दोगे, अट्ठारह चौके बहत्तर, दो आ गया, अट्ठारह एकम अट्ठारह, पाँच और अठारह तिया चौवन, तो उसकी जो मंथली इनकम आ गई वो इकतालीस हजार तीन सौ आ गई। ये है मंथली इनकम। अब आपसे पूछ रहा है कि उसकी ईयरली इनकम क्या होगी। तो भाई ईयरली इनकम क्या होगी, ईयरली इनकम क्या हो जाएगी भाई? ईयरली इनकम के लिए इसमें बारह से गुणा कर दो तो डबल जीरो, बारह का बारह तिया छत्तीस का छः तीन, बारह एकन बारह और तीन पंद्रह का पाँच एक, बारह चौके अड़तालीस और एक उनचास, चार लाख पचानवे हजार छः सौ उसकी सालाना की आय हो जाएगी, ये बताना चाह रहा है वो। अब आप कहीं ऐसा ना हो कि इस वैल्यू को देख के आप कहो कि नन ऑफ these का भी ऑप्शन दे रखा है, फटाक से लगा दो। भाई इस बात का ध्यान रखना है कि इनकम मंथली की बात हो रही है या ईयरली की बात हो रही है। यहाँ ये दे रखा है मंथली और पूछ रहा है ईयरली, यानी वार्षिक पूछ रहा है आपसे। चलो ये बात आपकी समझ में आ गई होगी। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, ये हटा देता हूं, समझो। अपनी प्रश्नोत्तरी में मोनिका ने कुल प्रश्नों के तीन बटे चार भाग के सही उत्तर दिए।
तो उसने कितने प्रतिशत के सही उत्तर नहीं दिए? भाई सीधी सीधी सी बात है, सही उत्तर नहीं दिए। कितने के सही उत्तर दिए हैं? तीन बटे चार के दिए हैं। तो आप ऐसे देखोगे कि तीन बटे चार अगर आप परसेंट में कन्वर्ट करते हो तो 75% के तो उसने सही उत्तर दिए हैं। बच्चे कितने प्रतिशत? 25%। तो 25% के उसने रॉन्ग आंसर दिए हैं। बात यहां तक क्लियर हुई? आपसे यही तो पूछ रहा था, यही आपका आंसर हो जाएगा। अगर वो आपसे पूछता कि कितने प्रतिशत के सही दिए हैं तो फिर आप आंसर 75% हो जाएगा। कितने के नहीं दिए हैं तो आंसर 25% हो जाएगा। इस बात का ध्यान रखें। आते हैं आगे क्वेश्चन पे, ठीक है। चलिए, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 95% ऑफ डैश, या फिर आप एक्स लिख लो, 95% ऑफ एक्स, और ये वैल्यू बराबर दे रखी है चार हज़ार पाँच सौ अट्ठानवे के, चार हज़ार पाँच सौ अट्ठानवे के। तो आपसे x की वैल्यू पूछ रहा है। तो अब आप x की वैल्यू जब निकालोगे तो भाई क्या करोगे, 95%, 95 डिवाइड बाई 100, जब आप इसे डिवाइड करोगे तो उन्नीस बटे बीस, उन्नीस से यहां भाग करोगे, उन्नीस दूनी अड़तीस, उन्नीस तीस सत्तावन, ठीक है, तो उन्नीस दूनी अड़तीस, सात बचा, उन्नीस चौके छिहत्तर, ठीक है, तीन बचा, उन्नीस दूनी अड़तीस, बीस से गुणा कर दो तो x की जो वैल्यू आ जाएगी two four two into twenty, zero तो है, दो दूनी चार, आठ और चार, चार हजार आठ सौ चालीस, सौ प्रतिशत वैल्यू होगी, ठीक है, बस इतना सा था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। ये हटा दूं भाई, समझ में आ गया हो तो ठीक है। आप जब कहते हो ना कि हटा दो तो मैं समझ लेता हूं कि आपने कह दिया और तभी तो मैं जवाब देता हूं, ठीक है। मन की भावनाओं को भी समझता हूं, आप बोला करो वैसे बैठे बैठे, ठीक है। क्वेश्चन कह रहा है एक टीम ने पैंतालीस, एक टीम 45 खेल जीतती है जो खेले गए खेलों का 60% था। टीम ने कितने खेल खेले? तो भाई 60% की वैल्यू आपको वो ये बताना चाह रहा है कि 45 के बराबर है। कितने खेल खेले यानी वास्तविक कितने खेल थे, 100% खेले तो 100% होंगे ना, तो 100% की वैल्यू आपको निकालनी है। 45 डिवाइड बाई 60 इंटू सौ। आपको ये बात मैं बता चुका हूं कि उससे भाग कर दो जो दे रखा है और उससे गुणा कर दो जो पूछ रहा है। ओरिजिनल पूछ रहा है सौ प्रतिशत, तो सौ प्रतिशत से मैंने गुणा कर दिया। अब आप इसे कैंसिल कर लो, तो अगर आप इसे कैंसिल करोगे तो दो से ये पाँच बार चला जाएगा और दो से तीन बार, तीन से ये पंद्रह बार और पंद्रह पंजे पिचहत्तर आपका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, ये है। चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन पे, नोट कर लो इसे। सुमित ने साठ प्रश्नों वाली एक गणित की परीक्षा में पिचहत्तर प्रतिशत अंक प्राप्त किए, उसने कितने प्रश्नों के उत्तर गलत दिए? भाई सिंपल सी बात है, यहां नेगेटिव मार्किंग की तो बात नहीं हो रही है। साठ प्रश्न हैं, पिचहत्तर प्रतिशत उसे अंक मिले हैं, जितने सही होंगे उतने का ही तो उत्तर उसे मिलेगा, जो सही नहीं है उसका नहीं मिला। यानी उसने कितने गलत किए? पच्चीस परसेंट। तो साठ का पच्चीस परसेंट गलत कर दिया, तो कितना हो गया? पंद्रह क्वेश्चन उसने रॉन्ग कर दिए। और सही कितने किए? ये तो हो गए रॉन्ग। और राइट की हम बात करते हैं तो ये हो जाएंगे फिर पैंतालीस क्वेश्चन। ठीक है जी, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तीन बट्टे बारह का NTPC की और मुख्य परीक्षा का प्रश्न है। तीन बट्टे बारह को प्रतिशत के रूप में बताइए। बताइए कितना छोटा सा क्वेश्चन है। तीन बट्टे बारह को एक बट्टे चार बोलते हैं। प्रतिशत के लिए आपको पता है सौ से गुणा करके प्रतिशत का साइन लगा देते हैं। ये चार बार गया और चार से पच्चीस बार, आंसर आ गया पच्चीस प्रतिशत। ये मुख्य परीक्षा में पूछा है NTPC की में। ठीक है, इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हटा दूं ये यहां पे। चलो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपसे क्या कह रहा है। एक परीक्षा में पच्चीस सवाल हैं, प्रत्येक सही जवाब के चार अंक दिए जाते हैं, पच्चीस क्वेश्चन हैं, सही के लिए चार अंक मिलते हैं और रॉन्ग के लिए दो अंक काट लिए जाते हैं। ठीक है, यदि सीमा ने सत्तर अंक प्राप्त किए हैं तो उसने कितने सवाल, उसके कितने सवाल सही हैं? भाई देखो एक्चुअल में तो ये मिक्सचर वाला क्वेश्चन है, ठीक है, लेकिन फिर भी आपके सामने हम इसे डिस्कस करेंगे क्योंकि ये percentage में दे रखा है। इसका सबसे एक बढ़िया तरीका है कि हमारी समझ क्या कहती है। समझ ऑप्शन के हिसाब से चलती है। ऑप्शन में दस, पंद्रह बीस बाईस, पंद्रह बीस और बाईस, ये आपके ऑप्शन हैं जो आंसर होंगे, इनमें से एक वैल्यू आंसर होगी। और ये किसके लिए है? सही के लिए। तो गलत के लिए क्या होगा? टोटल क्वेश्चन पच्चीस थे, उनमें से अगर उसने दस सही दिए तो पंद्रह गलत दिए होंगे, अगर पंद्रह सही है तो दस गलत होंगे, अगर बीस सही है तो पाँच गलत होंगे और बाईस सही है तो तीन गलत होंगे, क्योंकि नंबर ऑफ क्वेश्चन तो पच्चीस ही रहने हैं। अच्छा एक बात सोचो कि अगर एक क्वेश्चन के चार अंक मिलते हैं तो दस सही होने पर उसे चालीस अंक मिलेंगे और गलत के दो कटेंगे तो तीस, तो उसके चालीस में से तीस अंक कट गए तो कितना बचा? दस अंक बचा, जबकि मेरा बता रहा है वो सत्तर। तो पहला ऑप्शन रॉन्ग हो गया। दूसरा साठ और बीस, यानी चार अंक पंद्रह के हिसाब से मिलेंगे तो उसे साठ मिलेंगे और बीस गलत हो जाएंगे तो कितने मिलेगा उसे? चालीस, ये भी रॉन्ग है। तीसरे को देखो अस्सी और दस, बीस सही है उसके क्वेश्चन तो चार के हिसाब से अस्सी अंक मिलेंगे, अगर पांच गलत हैं दो के हिसाब से दस कट जाएंगे तो कितना मिलेगा? सत्तर। यही तो था, यही ऑप्शन मेरा करेक्ट है। जब कुछ ना समझ में आए तो ये ऑप्शन सबसे ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं, लेकिन ऑप्शन लगाने के लिए हमें प्रैक्टिस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है ताकि हम अच्छी तरीके से समझ पाएँ। इतनी हमारी समझ होनी चाहिए चेक करने से पहले कि अरे जब समी चालीस बैठ रहा है सही क्वेश्चन का तो उसमें से गलत के क्या घटाएं, मुझे तो सत्तर चाहिए ना। यहाँ जब सम ही साठ बैठ रहा है तो उसमें से कुछ घटेगा ही गलत का, और मुझे सत्तर चाहिए, तो ये भी नहीं हो सकता। तो फिर सीधे सीधे आप ऑप्शन बीस को उठाते और एक झटके में इसको आंसर को क्लिक कर देते हैं। ये होती है राइट अप्रोच क्वेश्चन को सॉल्व करने की। अब देखो इसके क्वेश्चन के तरीके भी हैं, बहुत सारे तरीके हैं, ठीक है। कुछ तरीके मैं मिक्सचर के दौरान बता दूंगा, ठीक है। हो सकता है कुछ तरीके आपकी समझ में भी ना आए मिक्सचर वाले। अब समझो इस चीज़ को और, और ध्यान से समझो। दूसरा तरीका भी देख लो इसका। देखो पच्चीस सही हैं, पच्चीस क्वेश्चन हैं, अगर सही करोगे प्रत्येक चार के हिसाब से तो कितने मिलेंगे हमें? सौ नंबर आएंगे, ठीक है। लेकिन आए कितने हैं? सत्तर। इसका मतलब तीस क्वेश्चन का तीस मेरे नंबर कम आए हैं और वो कट गए हैं। और जब हम डिवाइड करेंगे ना कि कितने क्वेश्चन गलत हुए ये चेक करने के लिए, क्योंकि तीस नंबर कटे हैं तो जो गलत था उसका तो कटा ही है, सही वाले भी कटे हैं, समझ रहे हो ना। तो आपको टोटल मिलाकर के कितने नंबर कटे हैं? चार नंबर तो उन्होंने उस क्वेश्चन पे दिए थे तब सौ बैठते, और दो नंबर कट रहे हैं तो छह नंबर प्रत्येक क्वेश्चन पे कट रहे हैं। तो अब आप देखोगे तो कितना आ रहा है, फाइव क्वेश्चन रॉन्ग आ रहे हैं।
तो फाइव रॉन्ग है तो राइट कितने होंगे? राइट हो जाएंगे ट्वेंटी क्वेश्चन। ठीक है, अदरवाइज इसको अगर नहीं समझ में आ रहा है तो मैं फिर उस दौरान बता दूंगा जब आपको मिक्सचर का चैप्टर आएगा, तो वहां तो ये ढंग से क्लियर होंगे ही। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लो भाई। राहुल ने प्रथम सेमेस्टर में पिचहत्तर प्रतिशत अंक प्राप्त किए हैं एवं द्वितीय सेमेस्टर में उसने नब्बे प्रतिशत अंक मिले। राहुल के परिणाम में कितने प्रतिशत का सुधार हुआ? पहले पिचहत्तर आया करते थे, अब नब्बे आ रहे हैं। कितना बढ़ा? पंद्रह प्रतिशत बढ़ा, पंद्रह नंबर बढ़े। कितने पर? पहले थे पिचहत्तर इंटू सौ परसेंट, पंद्रह पंजे पिचहत्तर, बीस परसेंट, पाँच, बीस परसेंट उसका सुधार हुआ। ऑप्शन बी करेक्ट है। तो एक स्लाइड तो मेरी ये थी, मैं नहीं चाहता कि ज़्यादा लंबी स्लाइड बने, दोनों क्वेश्चन को एक ही में मर्ज करा दो तो फिर थोड़ा सा बोरिंग सी महसूस होती है। दूसरी स्लाइड आपको कल मिल जाएगी, टेंशन ना लें, और फिर उसके बाद में मैं नया चैप्टर शुरू करूंगा। आज के लिए इतना ही रखते हैं। अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और इतना लास्ट तक पहुंचे हो देखते देखते, तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना ताकि कि आपको मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। ठीक है, यहाँ तक बात समझ में आई? चलिए आज के लिए इतना ही, थैंक यू।